नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल math manch पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको भिन्न का जोड़ और घटाना सिखाऊंगा। ओके दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि भिन्न का जोड़ और घटाने में सिर्फ एक चीज़ आपको याद रखनी होती है, वो चीज़ क्या है, आपको LCM निकालना आना चाहिए। LCM kaise nikalte h यदि आपको नहीं आता है तो मैं आपको वो भी बताऊंगा। यदि आपको LCM निकालना नहीं आता है तो आप भिन्न का जोड़ और घटाना नहीं कर सकते। ठीक, तो मैं आपको इस वीडियो में भिन्न का जोड़ घटाना तो बता ही रहा हूँ, साथ ही साथ मैं आपको LCM निकालना भी सिखा दूंगा। LCM भी सिर्फ दोस्तों, LCM भी दो कंडीशन में निकाला जाता है। वो दो कंडीशन क्या होती हैं वो आपको अभी वीडियो में पता चल जाएंगी। पहले आप समझिए, यदि मान लीजिए हम कोई संख्या है, मान लीजिए हमारे पास कोई संख्या है चार और सात, हमें इन दो संख्याओं का LCM निकालना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लाइन खींच लेंगे दो। ओके, अब आपके पास एक नंबर चार है, एक नंबर सात है, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसमें सबसे छोटी संख्या से भाग देते हैं। सबसे छोटी संख्या से मतलब हमारा सबसे पहले नंबर टू से भाग देना होता है। देने को भाग आप एक से भी दे सकते हो, फिर वही नंबर आ जाएगा। ठीक, तो हम यहाँ पर सबसे छोटी संख्या किससे, सबसे पहले दो से भाग देंगे। यदि किसी में भाग जा रहा होगा तो हम दो से भाग देंगे, यदि नहीं जा रहा होगा तो हम उससे थोड़ी बड़ी नंबर लेंगे। ठीक, यदि हम यहाँ पर दो से भाग देकर देखेंगे तो चार में जा रहा है तो हम भाग इसमें दो का देंगे। यदि यहाँ चार में भाग नहीं जाता तो हम यहाँ पर चार ना देकर किसी और नंबर से भाग देते। फिलहाल यहाँ पर दो का भाग जा रहा है तो हम इसलिए हमने दो का भाग दे दिया है। सात में नहीं जा रहा, हम सात को ऐसा ही लिख देंगे। अब यहाँ पर देखिए दो है और सात है, इसमें दो का भाग जा सकता है क्या? जी हाँ, जा सकता है। तो दो का भाग जाएगा एक बार, सात में नहीं जाएगा, सात को हम ऐसे ही लिख देंगे। अब इसमें दोस्तों सिर्फ सात का भाग जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या आ चुका है, वन है और सेवन है, तो हम यहाँ पर सेवन का भाग देंगे, यहाँ पर वन और वन आ जाएंगे। जैसे ही आपके नीचे वन और वन आ जाते हैं, यानी कि आपका LCM निकल आ चुका है। जैसे ही आपके नीचे वन और वन आ जाता है तो समझ लीजिए आपको क्या करना है, इसका आपस में गुणा कर लेना और वही आपका LCM हो जाएगा। तो देखिए हम क्या करेंगे, दो गुणित दो गुणित सात, इसका आपस में हम गुणा कर लेंगे, दो दूनी चार, सात चौको अट्ठाईस, आपका ट्वेंटी एट हो जाएगा इसके इन सात और चार का LCM। ठीक, मान लीजिए हमारे पास कोई तीन नंबर है, पाँच तीन और सात, इसका आपको LCM निकालना है। तो क्या करोगे आप, सबसे पहले एक लाइन खींचोगे और इसमें आप देखोगे कि इसमें क्या दो का भाग जा रहा है क्या, इसमें देखोगे आप दो का भाग नहीं जाएगा। अब आप उससे बड़ा नंबर देखोगे तो हम यहाँ पर देखेंगे तीन का, तीन का भाग पाँच में नहीं जाएगा, हम पाँच को ऐसे ही लिख देंगे, लेकिन तीन में एक बार जाएगा। ठीक, सात में नहीं जाएगा, हम सात को ऐसे ही लिख देंगे। अब इसमें किसका भाग जाएगा दोस्तों, ना ही चार का जाएगा, अब सीधा इसमें पाँच का भाग जाएगा क्योंकि इसमें पाँच है, पाँच और वन सात में नहीं जाएगा, सात को हम ऐसे ही लिख देंगे। अब इसमें सिर्फ सात का भाग जाएगा। देखिए यहाँ पर भी यही कंडीशन आई थी, तो सात एक कॉमा एक कॉमा एक, यहाँ पर नीचे क्या एक एक आ चुका है, तो हम क्या करेंगे, इसका LCM निकालेंगे। LCM का मतलब होता है जो गुणांक आए हैं इसका आपस में गुणा करना होता है।
तीन इंटू पाँच इंटू सात। अब हम इसका आपस में गुणा कर लेंगे, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच। तो दोस्तों एक सौ पाँच हो जाएगा इसका LCM, ठीक। अब आते हैं अपना क्वेश्चन क्या अपना भिन्न का जोड़ पर। देखिए दोस्तों मैंने आपको बताया था LCM किस कंडीशन में निकाला जाता है और किस कंडीशन में नहीं निकाला जाता है। बात को मेरी ध्यान से समझिएगा आप, बात को मेरी ध्यान से समझिएगा आप। जब भी आपको हर, देखिए इसको बोलते हैं हम अंश और इसको बोलते हैं हम क्या, हर, ओके। यदि आपका हर समान है तो आपको उस कंडीशन में उसका LCM नहीं निकालना है, ओके। बात फिर से सुनिएगा, यदि आपका हर समान है तो आपको उसमें आपका LCM नहीं निकलेगा, आपको जो हर दिया होगा वही आपका LCM का काम करेगा। तो यहाँ पर हमारा LCM कितना हो जाएगा दोस्तों, आपका यहाँ पर हर कितना है, तीन यहाँ पर है, तीन यहाँ पर है, तो आपका हर कितना है, तीन है, समान है। तो आपको सिर्फ तीन को नीचे लिखना है और ऊपर जो दिया हो बिल्कुल वैसे का वैसा उतार देना है, ठीक। अब आपस में हम इसको जोड़ लेंगे, साथ में चार जोड़ेंगे हो जाएगा ग्यारह और तीन। अब यदि इसमें भाग जात इसको हम काट सकते थे तो काट देते, लेकिन यदि हम इसको काटते हैं तीन से तो ये पॉइंट में दशमलव में आएगा इसका आंसर, इसलिए हम इसमें इसका आंसर हम यहीं छोड़ देंगे, ओके। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है, तीन बटे पाँच प्लस दो बटे तीन प्लस सात सही एक बटे दो। इस क्वेश्चन में आपको दो चीज़ अलग बताने की कोशिश कर रहा हूँ और यहाँ पर मैंने इस क्वेश्चन में आपको दो चीज़ और सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। वो क्या है, देखिए इस भिन्न में एक तो आपका हर असमान है और दूसरी चीज़ क्या है, आपकी एक भिन्न आपकी साधारण भिन्न नहीं है, वो क्या है, मिश्र भिन्न है, ओके। जब भी कोई ऐसी भिन्न दी रही होगी तो उसको आप मिश्र भिन्न बोलते हैं, बोलोगे, ओके। तो इस कंडीशन में हमको करना क्या होता है, सबसे पहले मिश्र भिन्न को हमको साधारण भिन्न यानी कि पी अपॉन क्यू इस फॉर्म में हमको बनाना होता है, ठीक। तो देखिए यहाँ पर तीन बटे पाँच है, इसको हम बिल्कुल ऐसा ही लिख देंगे और दो बटे तीन को इस प्रकार लिख लेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमको क्या करना है, पी अपॉन क्यू के रूप में बनाना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें दो का गुणा करेंगे साथ में, तो दो का गुणा करेंगे हम साथ में कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा, ओके। और चौदह में आपको जो अंश दिया होगा उसको आपको जोड़ देना है, तो चौदह एक पंद्रह यानी कि पंद्रह और हर कितना दिया था, दो। जी आपकी मिश्र भिन्न को हमने साधारण भिन्न में बदल लिया यहाँ पर, ओके। अब हम क्या करेंगे, अब हम सिंपल यहाँ पर LCM निकालेंगे, ओके। अब LCM देखिए इस क्वेश्चन में हमने सीधा LCM निकाल लिया था तीन, क्योंकि यहाँ पर हर हमारे सामान्य थे यानी कि हमारे हर जो थे इक्वल थे, लेकिन इस कंडीशन में आपके हर दो है, लेकिन इस कंडीशन में आपके जो हर हैं वो सामान्य नहीं है, ओके। तो इस कंडीशन में हमको क्या करना होता है, इसका हमको LCM निकालना होता है। देखिए हम इसका LCM बता चुके हैं आपको किस प्रकार निकालना होता है। सबसे पहले हम लाइन खींचेंगे पाँच तीन और दो। सबसे पहले हम दो का भाग देंगे पाँच तीन एक। अब इसमें हम तीन का भाग देंगे पाँच एक और एक। दोस्तों मैं आपको बता चुका हूँ किस प्रकार निकालना होता है, इसलिए मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ। अब इसमें पाँच कॉमा पाँच एक और कॉमा एक, LCM बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, दो इंटू तीन इंटू फाइव, तीन दूनी छः, छः पाँच छः तीस, इसका LCM हो जाएगा थर्टी, ओके। अब क्या करना होता है दोस्तों, अब हमको जो पाँच है इसका हमको इसमें भाग देना होता है, तो हम पाँच का भाग जैसे ही तीस में देंगे तो छः बार जाएगा, जाएगा ना। जो छः आया है इसका गुणा हम ऊपर तीन में कर देंगे तो छत्तीस अठारह, ओके। प्लस दिया हमने, प्लस लगा दिया। अब हम इस तीन का भाग तीस में देंगे तो दस बार जाएगा, ओके। और दस का गुणा हम किसमें करेंगे, दो में, तो दस दूनी बीस, ओके। प्लस दिया इसलिए हम प्लस लगा लेंगे। अब दो का भाग हम तीस में देंगे तो कितने बार जाएगा, पंद्रह बार जाएगा। पंद्रह गुणा हम पंद्रह में करेंगे तो हो जाएगा दो सौ पच्चीस, ओके। अब इसको हम आपस में जोड़ लेंगे, ओके। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, पाँच आठ पाँच तेरह की तीन हासिल आ जाएगी एक, ओके। दो दो चार एक पाँच और एक आपकी हासिल आई थी छः, ओके। फिर आपका कितना आ जाएगा टू, ओके। और नीचे दिया तीस, यही दोस्तों आपका इसका आंसर हो जाएगा। आइए अब हम भिन्न का घटाना सीखते हैं। मान लीजिए हमारे पास कोई संख्या है नौ बटे चार माइनस सात बटे तीन, ओके। तो देखिए यहाँ पर हमारा क्या हर असमान है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसका LCM निकालेंगे। चार और तीन का आप LCM निकालोगे तो आएगा बारह, ओके। अब हम क्या करेंगे, इस चार का भाग हम बारह में देंगे, इस चार का भाग हम इस बारह में देंगे तो कितने बार जाएगा, तीन बार जाएगा, ओके। तीन का गुणा आप नाइन से करोगे तो आएगा आपके पास ट्वेंटी सेवन, माइनस दिया इसलिए हम माइनस लगा देंगे। अब इस तीन का भाग आप बारह में दोगे, तीन का भाग आप बारह में दोगे आपका चार बार जाएगा, ठीक। चार का गुणा आप करोगे सेवन से तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट, ठीक। अब आप देख सकते हो यहाँ पर कितना है ऊपर, ऊपर आप यहाँ ट्वेंटी सेवन है, यहाँ माइनस का ट्वेंटी एट है, तो ट्वेंटी सेवन जाएगा तो माइनस का वन बचेगा और नीचे ट्वेल्व दिया है, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा, ओके। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने भिन्न का जोड़ और भिन्न का घटाना बहुत ही बारीकी से समझा है। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thanks for watching.